Hello everyone, मैं हूं मोनिका और स्वागत है Ramona kitchen में। आज मैं लाई हूं आपके लिए इतना Testy हेल्दी nashta recipe जो कि बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, वो भी कम सामान में। टेस्टी होने के साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी पोहा लिया है। पोहा आपके पास जो भी है, मोटा या पतला, आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें मैंने पोहा है वो डाल दिए हैं और इसे हमें महीन पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने पोहा को अच्छे से पीस लिया है। और अब हमने यहाँ पर एक बाउल में दो उबले हुए आलू लिए हैं। मैंने यहाँ पर दो बड़े आलू लिए हैं। अगर आपके पास छोटे हैं तो आप तीन ले सकते हैं। और अच्छे से हमने इसको मैश कर लिया है। और अब हम पिसे हुए पोहा है उनको ऐड कर देंगे और अच्छे से हमें इसी में मिक्स करते हुए इसका एक डो लगा लेना है। मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। और अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें पानी नहीं डालना है, हमें आलू के साथ ही पोहा को अच्छे से एक डो फॉर्म में बनाकर तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से ये डो बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो आप एक से दो चम्मच गर्म पानी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर इस तरह से इनके बॉल्स हैं वो बनाकर तैयार कर लिए हैं। मैंने इनको ऊपर इस तरह से एक डिज़ाइन बनाई है। आप जो चाहें वही शेप दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पर एक बॉटल का ढक्कन लिया है और इससे उस पर डिज़ाइन बना ली है। आप चाहें तो सिलेंडर शेप में भी इसका शेप दे सकते हैं, स्क्वायर बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में गर्म पानी रख दिया था और उस पर इस तरह की जाली या फिर जो छलनी होती है सभी के घर में इजीली मिल जाती है, मैंने वो रख दी है। और अब हम इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे जिससे कि हमारा नाश्ता है वो चिपकेगा नहीं और सारे नाश्ते को हम इसके अंदर लगा देंगे। पानी को हमने अच्छे से गर्म कर लिया था और मीडियम फ्लेम पे हम इसको ढक कर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही कम सामान में, आपको ज़्यादा सामान लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद हम चेक कर रहे हैं, हमारा नाश्ता है वो पहले से अच्छे से फूल गया है और ये बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो उन्हें हम ठंडा होने देंगे और तब तक हम इसका एक तड़का तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक पैन में दो चम्मच ऑयल डाल दिया है और एक चम्मच हम इसमें राई डाल देंगे। और अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं करी लीव्स। तो मैंने यहाँ पर ड्राई करी लीव्स यूज़ की है। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हल्दी पाउडर। और एक प्याज को मैंने बारीक कट कर लिया है और दो हरी मिर्च मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे।
प्याज है वो थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं तो अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। नमक मैंने प्याज के अकॉर्डिंग ही डाला है। थोड़ा सा हम लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्पाइसेस है, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच सॉस और एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे सोया सॉस और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और अब हमने यहाँ पर एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। मैं यहाँ पर बहुत ही चटपटे बना रही हूँ तो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। और सारा नाश्ता हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से हमने सारी चीज़ें हैं वो मिक्स कर ली है तो अब हम इसको सर्व करते हैं। तो एक बार आप इसे ज़रूर बना के देखिएगा, खाने में ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी हैं और दिखने में तो कितने अच्छे लग रहे हैं, आप देख ही सकते हैं। तो अब हम इनको सर्व कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसको प्लेट में डाल दिया है। आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी डाल सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी इसको दे सकते हैं। बच्चों को इस तरह का चटपटा नाश्ता बहुत ही पसंद आता है, तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैंने यहाँ पर धनिया पत्ती है उससे इसको गार्निश कर दिया है और आप देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। हमारा ये नाश्ता है बहुत ही कम सामान में बनकर तैयार हो जाता है और गर्मियाँ आ गई हैं तो गर्मियों में इस तरह का नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल पर जो नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम और अगली नई चटपटी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.